hii friends, आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए एप्पल की एक बहुत मज़ेदार, बहुत यम्मी सी रेसिपी, जो कि बहुत ही इंस्टेंट बन के तैयार हो जाती है और बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो घर में जो leftover एप्पल्स होते हैं, कई बार होता है ना एप्पल्स लेके आते हैं लेकिन खाने का मन नहीं होता है, एक्स्ट्रा पड़े रहते हैं घर में, तो हम उसी से ये रेसिपी बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स रेसिपी। और आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करके ही आप अपनी रेसिपी को ट्राई करें, वरना कई बार क्या होता है आप लोग हाफ रेसिपी देखते हैं और फिर ट्राई करते हैं, फिर अगर कुछ दिक्कत हो जाती है फिर आप लोग कमेंट करते हैं, तो वो चीज़ ठीक नहीं है। प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। इसके लिए हमने यहाँ पे एप्पल लिए थे, मैंने यहाँ पे तीन एप्पल लिए थे जो कि आप लोग देख सकते हो एकदम रेड वाले हैं, जो कि अच्छे खासे मीठे हैं। तो क्या था, इस एप्पल को लाए हुए थोड़ा सा टाइम हो गया था घर में, कोई भी नहीं खा रहा था, तो हमने सोचा क्यों ना इसकी रेसिपी बना दी जाए। तो यहाँ पे मैं आप लोग के लिए बहुत ही यूनिक सी रेसिपी लेके आई हूँ। तो देखिए यहाँ पे एप्पल लेंगे और इसको इस तरीके से कट कर लेंगे। तो करना क्या है, हमको कट नहीं करना, पहले इसको छीलना है। इसका जो छिलका है ना वो हमें हटाना है। तो काफ़ी मोटा होता है एप्पल का छिलका, तो आप चाहें तो चाकू से हटाएं, नहीं तो जो आलू छीलने वाला होता है उससे भी आप हटा सकते हैं, लेकिन छिलका हटाना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए इसको हटा लेंगे और उसके बाद से यहाँ पे हमने सारे एप्पल को अच्छे से छील के और इस प्रकार से पीस पीस करके, मतलब कट करके फिर इसको ले लिया है। और उसके बाद इधर, और फ्रेंड्स एक चीज़ और, ये जो हमारे एप्पल थे ये वो वाले एप्पल थे जो थोड़े जूसी टाइप के होते हैं ना, ये वो एप्पल थे। तो हमारे पास तो ये वाले थे तो हमने इसका यूज़ किया है। बाकी आपके पास अगर क्रंची वाले एप्पल्स हों तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद से हम इधर रखेंगे एक कढ़ाई और इसमें हमने डाला है घी। तो आप घी या फिर रिफाइंड ऑयल का किसी भी चीज़ का प्रयोग कर सकते हैं, बट अगर हो सके तो घी का ही यूज़ करिएगा, रेसिपी में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसके लिए हमने घी डाला था। इसको अच्छे से जब गर्म हो जाएगा, जब मीडियम गर्म हो जाएगा, तब हम इसमें सारे एप्पल्स को डाल लेंगे और डाल के इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये मत सोचिएगा कि हमने इसमें सेब को तल दिया है तो ये बेकार हो जाएगा, ऐसा कुछ ऐसा कुछ भी नहीं होगा गाइस। हम आगे इस रेसिपी में घी का इस्तेमाल करने वाले थे तो उसकी जगह हमने इसको यहीं पे यूज़ कर लिया है। तो फ्रेंड थोड़ी सी देर में ही आप लोग देखेंगे कि इसका जो कलर है वो चेंज होने लगा है। मैक्सिमम दो मिनट तक मैं इसको फ्राई करूँगी, उससे ज़्यादा हम नहीं करेंगे। फिर इसको इस प्रकार से चेक करना है और जब लगेगा कि हाँ देखिए थोड़ा सा कलर चेंज हो गया, फिर हम इसको निकाल लेंगे। तो बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, मात्र दो मिनट के लिए इसको फ्राई कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, ये अच्छे से गल जाएगा और इसको एक बहुत अच्छा सा टेस्ट भी मिल जाएगा। और उसके बाद मैंने इसको यहाँ पे प्लेट पे निकाला है। निकालने के बाद से हम दिखाते हैं आपको, ये बहुत अच्छे से पक गया है। ये देखिए मैं इसको इस प्रकार से कर रही हूँ तो ऐसा लग रहा है जैसे ये आलू हो, लेकिन आलू नहीं है, ये एप्पल ही है। बहुत अच्छे से गल चुका है ये और इसको घी का फ्लेवर मिल गया है तो बहुत ही अच्छा लगेगा अब ये। तो यहाँ पे हम लेंगे एक जार और इसमें हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे।
तो नॉर्मली हमें एक पेस्ट बनाना है फ्रेंड्स, तो देखिए हम यहाँ पे डालेंगे और जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तभी डालें, गरम-गरम एप्पल को निकाल के इसमें ना डालें, नहीं तो कई बार क्या होता है मिक्सी भी ख़राब होने का डर रहता है। तो थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे फिर उसको डालेंगे। और उसके बाद से यहाँ पे आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर ऐड कर लीजिएगा। हम यहाँ पे सिर्फ दो चम्मच शुगर ऐड कर रहे हैं क्योंकि हम थोड़ा सा क्वांटिटी कम रखते हैं मीठे की, तो इसीलिए कम डाल रहे हैं। आप लोग चाहें तो कम ज़्यादा जैसा भी आप लोग खाते हो उस हिसाब से डाल लीजिएगा। और उसके बाद थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको एक पतला सा बैटर बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही स्मूथ सा बैटर बन के तैयार हो गया। यहाँ पर आप लोग को ऐसा लगेगा जैसे आप लोगों ने कस्टर्ड, कस्टर्ड होता है ना, फ्रूट कस्टर्ड, वैसा सेंट आ रहा था इसमें, बहुत अच्छा लग रहा था। ये सेंट भी बहुत अच्छी आ रही थी इसकी और देख सकते हैं आप लोग इसकी थिकनेस कितनी बढ़िया है। तो बस ऐसे ही हमको इसको पीस के तैयार कर लेना है। तो उसके बाद से फ्रेंड्स चलते हैं, यहाँ एक तरफ कढ़ाई रखी थी हमने और इसमें इस बैटर को पूरा ट्रांसफ़र कर देंगे। तो देखिए पूरा बैटर को अच्छे से ट्रांसफ़र कर देंगे। और फ्रेंड्स ऐसी बहुत सारी रेसिपीज़ हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं, प्लीज़ एक बार जा कर के ज़रूर देखिएगा, जिसमें हमने इसी प्रकार की बहुत ही ईजी वे में बनने वाली रेसिपीज़ को शेयर किया हुआ है, जो कि आप लोग की डेली लाइफ रूटीन में बहुत हेल्प करेंगी। तो प्लीज़ एक बार जा कर के देख लीजिएगा। और एक रिक्वेस्ट और है फ्रेंड्स, अगर पहली बार चैनल पे आए, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करना मत भूलिएगा। तो देखिए इसको मैंने यहाँ पे डाल दिया था। डालने के बाद से इसको इस प्रकार से मिक्स करते जाना है। तो आप लोग देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितनी बेटर है, मतलब कितनी अच्छी है। तो स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें फ्रेंड्स, आप लोग की रेसिपी भी बहुत बढ़िया बनेगी। और उसके बाद हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं आधे कटोरी सूजी का। अगर स्पून से नापा जाए तो ये जो नॉर्मल घर में खाने वाली चम्मच होती है ना, उससे चार चम्मच जितनी सूजी है ये। तो हमने सूजी को इसमें ऐड किया है और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए, आप इस तरीके से चलाते जाएंगे तो बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। और आप थोड़ी सी देर में देखेंगे कि हमारी जो सूजी के दाने हैं वो फूल गए हैं। तो आपके पास बारीक वाली या मोटी वाली कोई सी भी सूजी आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, और थोड़ा सा हम यहाँ पे ऐड करेंगे मिल्क। तो मिल्क बहुत ज़्यादा डालने की आवश्यकता नहीं है फ्रेंड्स, एक छोटी कटोरी से थोड़ा सा मिल्क डालेंगे उसमें भी हो जाएगा। तो आप लोगों ने देखा ही क्वांटिटी कितना डाला मैंने। तो थोड़ा सा डालें और उसको इस प्रकार से मिक्स कर लें। थोड़ी सी देर में हमारी जो सूजी बहुत अच्छे से फूल जाएगी और हमारे जो एप्पल है वो अच्छे से पक जाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कुछ ही देर में ही ऐसा लगेगा जैसे एकदम मावे की तरह बन गया है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देखिए कितनी बढ़िया लग रही है देखने में और बहुत ही अच्छा। इस तरीके से चलाते जाएंगे ना तो उससे क्या होगा, बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ेगा और हमारा जो ये मिक्सचर है बहुत अच्छे से भून के तैयार होगा।
एंड उसके बाद से फ्रेंड्स हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं ग्रीन फूड कलर। तो आप लोग चाहें तो कोई सा भी फूड कलर इसमें ऐड कर सकते हैं। जो कलर आप लोग इस रेसिपी को देना चाहते हैं वो कलर आप ऐड कर लें। मैं इस रेसिपी को ग्रीन कलर देना चाहती थी तो इसलिए मैंने थोड़ा सा ग्रीन कलर ऐड किया है। तो आपके पास हो तो ज़रूर ऐड करिएगा फूड कलर, और अगर नहीं है तो ये टोटली ऑप्शनल है, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसके बिना भी रेसिपी को आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। और उसके बाद से हमको यहाँ पे ऐड करना है कुछ ड्राई फ्रूट, जिसके लिए हमने लिया है जो सूखा गोला होता है ना वो लिया है और बादाम लिए। तो हम यहाँ पे सिर्फ दो चीज़ों को ऐड कर रहे हैं। आप लोग चाहें जो आपको पसंद हो ड्राई फ्रूट्स वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, और नहीं पसंद हो तो आप इसे टोटली स्किप भी कर सकते हैं। और उसके बाद से डालकर इसको इस प्रकार से मिक्स करिएगा। बहुत अच्छे से हमारा पूरा बैटर तैयार हो चुका है और देख सकते हैं कितना बढ़िया ये बना है। और इस स्टेज पे हमने फ्लेम को ऑफ कर दिया है और करने के बाद से चलते हैं अपने अगले प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमने एक केक टिन लिया है। आप कोई भी केक टिन ले सकते हैं या प्लेट ले सकते हैं, जिसमें भी आप इस बर्फ़ी को जमाना चाहते हैं, जिसमें भी आप इस मिश्रण को रखना चाहते हैं वो ले लीजिएगा। बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, हम इसको एक केक टिन में जमाएंगे। तो हम इस मिश्रण को जमाएंगे क्योंकि मैं इस मिश्रण को एक बर्फ़ी का शेप देना चाहती हूँ जो कि देखने में बहुत ही सुंदर, बहुत ही टेम्पटिंग लगेगी। तो उसके लिए क्या करना है, नीचे पहले घी से ग्रीस करना है या फिर ऑयल से ग्रीस कर लेना है केक टिन को या प्लेट को, जिसमें भी आप जमाना चाहते हैं। और फिर इसमें बैटर डाल के इस तरीके से, सॉरी जो इसका डो है वो डाल करके उसको इस प्रकार से करना है हमको। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया डो बन के तैयार हुआ है फ्रेंड्स ये। और इसको इसी प्रकार से सेट कर लेंगे। तो अब हमको सेट करना है इसको किसी स्पैचुला से, या स्पैचुला ना हो आपके पास तो नॉर्मली हाथों से भी ये अच्छे से सेट हो जाता है, क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है हमारा डो। तो देखिए अब इसको इस तरीके से सेट कर लेना है। तो बहुत ही आसानी से सेट हो जाता है फ्रेंड्स ये। और सेट होने के बाद से हम इसको मैक्सिमम पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में डाल करके छोड़ देंगे, जिससे क्या होगा ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा और फिर हम इसे कट कर पाएंगे। तो पंद्रह मिनट के लिए हमने रख दिया था, फ्रिज में नहीं रखा था, फ्रीजर में रखा था, जिससे क्या होगा ये बहुत जल्दी से सेट होकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए अब मैं इसको रख दूँगी कुछ देर के लिए। तो यहाँ पे हमने पंद्रह मिनट बाद इसको चेक किया था तो हमारा जो ये मिश्रण था बहुत अच्छे से जम चुका था, हमारी बर्फ़ी पूरी तरीके से जम के तैयार थी। तो फिर हमने इस पर चांदी का वर्क लगाया और डीमोल्ड करके अब आप लोगों के सामने इस तरीके से कट करके दिखाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको निकाल लिया है। निकालने के बाद से आप जो भी शेप इसको देना चाहते हैं वो शेप आप इसे दे सकते हैं। मैं इसे बर्फ़ी का शेप देना चाहती थी इसलिए हमने इसको जमा करके फिर कट किया है। अगर आप लोग चाहें तो इसको बिना कोई शेप दिए भी खा सकते हैं और अगर आप लोग चाहें तो इसका लड्डू भी बना करके तैयार कर सकते हैं। और चांदी का वर्क अगर है तो लगाइए, नहीं है तो कोई बात नहीं, टोटली ऑप्शनल है, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद से हम यहाँ पे इसको डायमंड शेप में कट करके दिखाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा, कितना सॉफ्ट सॉफ्ट बन के तैयार हुई है हमारी बर्फ़ी। ये तो आप लोग को देख के ही लग रहा होगा।
ये कट करने के तरीके से ही पता चल रहा है कि कितनी सॉफ्ट बनी है हमारी बर्फ़ी। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी इस तरीके से एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा। I hope आप लोग को हमारी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अगर चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। हम हमेशा ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आप लोग के लिए लेके आते रहेंगे। साथ ही लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा कैसी लगी आप लोगों को हमारी रेसिपी। और फ्रेंड्स, अगर ट्राई करते हैं तो प्लीज़ फीडबैक शेयर करना मत भूलिएगा। और देखिए, लग रही है ना फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर, बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेम्पटिंग सी। तो कभी भी घर में अगर leftover एप्पल्स पड़े हैं, कोई नहीं खा रहा है, तो आप उसको इस प्रकार से यूज़ कर सकते हैं। और आप लोगों ने देखा कितना आसानी से बन करके तैयार हो गया। तो घर पे कभी भी मेहमान आ रहे हो, घर में कोई मिठाई नहीं हो, तो आप लोग इस प्रकार से इसको बना के सर्व कर सकते हैं। साथ ही किसी फेस्टिवल वगैरह में भी आप इसको बना सकते हैं, क्योंकि यही मिठाई जो है वो मार्केट में काफ़ी कॉस्टली मिलती है। तो आप लोग वहाँ से ना लेकर के घर में बना करके ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। और देखिए, मैं आपको यहाँ पे तोड़ के भी इसको दिखा देती हूँ, कितना सॉफ्ट, कितना दानेदार इसका टेक्सचर आया है। तो देखा आप लोगों ने कितना आसान था इसको बनाना। तो आप लोग भी बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। Thanks for watching और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा।